मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों ये चैनल आपका है, आपके लिए है, आप ही इसका मूल कारण है। तभी तो आपसे निवेदन करता हूं कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़रूर शेयर करें और पुण्य ज़रूर कमाएं। तो दोस्तों हम आपके लिए लेकर आए हैं शनि का राशि परिवर्तन स्पेशल सीरीज न्यू ईयर 2022 के अंतर्गत। आज हम बात करेंगे वृष राशि की और आपको बताएंगे कि शनि का राशि परिवर्तन क्या करेगा वृष राशि का हाल। जी हाँ, वृष राशि, और पूरी जानकारी देंगे आपको शनि के बारे में, आपके जीवन में शनि क्या प्रभाव छोड़ेगा इसकी पूरी जानकारी देंगे। देखिए, शनि अपनी राशि मकर को छोड़कर अपनी ही राशि कुंभ में शुक्रवार 29 अप्रैल को दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट पर प्रवेश करेगा, यानी कि काल पुरुष के ग्यारहवें भाव में प्रवेश करेगा, दसवें भाव को छोड़कर। इसके बाद शनि मंगलवार 12 जुलाई को 2022 में सुबह दस, अ, सुबह के समय अपनी उल्टी चाल से फिर से मकर राशि में प्रवेश कर जाएगा। शनि शुक्रवार बार 22 जनवरी 2022 को शाम को सात बजकर छप्पन मिनट पर चंद्रमा के नक्षत्र श्रवण के चौथे चरण में प्रवेश कर जाएगा और 18 फरवरी शुक्रवार के दिन सुबह तीन बजकर बाईस मिनट पर श्रवण नक्षत्र को, को छोड़कर मंगल के नक्षत्र धनिष्ठा के पहले चरण में आ जाएगा। साल 2022 में शनिदेव जो है वो 34 दिन के लिए अस्त रहेंगे। सोमवार 24 जनवरी 2022 से लेकर 27 फरवरी 2022 रविवार के दिन तक। शनि की दृष्टि विष समान मानी जाती है और शनि अपनी तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि से हर जीव के कर्मों के अनुसार उसे फल देते हैं। आइए जानते हैं वृष राशि के ऊपर क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है, क्योंकि शनि अपनी पोजीशन चेंज करेगा साल में दो बार। जी हाँ, वृष राशि के लिए 1 जनवरी 2022 से लेकर के 29 अप्रैल 2022 के बीच में और 12 जुलाई 2022 से लेकर के 31 दिसंबर 2022 के बीच में शनि का गोचर आपके नवें स्थान में रहेगा, आपके भाग्य स्थान में, जिससे शनि की दृष्टि का प्रभाव जो है आपके ग्यारहवें, तीसरे और छठे भाव में रहेगा। देखिए, ग्यारहवां भाव जो होता है लाभ का भाव होता है, तीसरा भाव पराक्रम का और छठा भाव रोग, व्याधि, शत्रु, पीड़ा। साल 2022 में शनि 29 अप्रैल 2022 से लेकर के 12 जुलाई 2022 के बीच में आपके दसवें भाव में गोचर करेंगे। इससे शनि की दृष्टि का प्रभाव आपके बारहवें, चौथे और सातवें भाव में रहेगा। बारहवां भाव जो होता है हानि का भाव होता है, खर्चों का भाव होता है। चौथा भाव होता है माता का, चौथा भाव होता है आपके घर परिवार का, और सातवां भाव होता है आपके जीवन साथी का, आपकी बिजनेस पार्टनरशिप इत्यादि इत्यादि का। अब जानते हैं ये साल के जो तीन मौके होंगे, जो तीन समय हैं वृष राशि वालों, ये आपके लिए कैसे रहेंगे। देखिए, बात करेंगे 1 जनवरी 2022 से लेकर 29 अप्रैल 2022 के बीच में वृष राशि वालों आपके साथ में क्या होगा? पिछली सारी मेहनत का फल आपको मिलने की संभावना बनेगी। आर्थिक स्थिति बहुत फायदेमंद साबित होगी। व्यक्तिगत पेशेवर स्तर पर कार्यों को नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें। ये समय है पूरा लाभ उठाने का, इसका लाभ उठाएं। सकारात्मक परिणामों को देखने के लिए थोड़ा आपको इंतजार जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि शनि जो है वो मंद मंद और कुंद कुंद फल देता है। जी हाँ, शनि धीरे धीरे आपको सकारात्मक प्रभाव जरूर दिखाएगा। धारणाओं में बदलाव आने की संभावना भी है। आपकी कुछ धारणाएं जो हैं वो धार्मिक तरीके से हटके कर्म की तरफ आ जाएंगी, तो धर्म को छोड़कर कर्म की तरफ आप आ जाएंगे। अब बात करेंगे पीरियड जो बीच का है, 29 अप्रैल 2022 से लेकर के 12 जुलाई 2022 के बीच का जो पीरियड है, जब शनि आपके 10वें भाव में गोचर करेंगे तो आपके साथ में क्या होगा वृष राशि वालों। देखिए, पेशेवर जीवन में कुछ अच्छे अवसर हासिल होंगे आपको। मनचाही नौकरी मिलने के भी योग बनते हुए नजर आते हैं। कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों के साथ में संबंध मजबूत बनेंगे आपके। दफ्तर में तालमेल बहुत बेहतर बना रहेगा। माता की सेहत में कुछ गिरावट जरूर आएगी, क्योंकि शनि की दृष्टि जो है वो चौथे भाव पर है। हाँ, जीवन शैली पर अत्याधिक खर्चा होगा, 12वें भाव पर दृष्टि है शनि की, और दाम्पत्य में मनमुटाव के भी योग हैं, क्योंकि शनि की 10वीं दृष्टि सीधी आपके सातवें भाव पर पड़ेगी। तो आपको इस पीरियड में थोड़ा सा पर्सनल लाइफ को लेकर सतर्क रहना है और थोड़ा हाथ टाइट रखना है। साल 2022 में अब शनि एक बार और अंगड़ाई लेंगे, और ये लेंगे 12 जुलाई 2022 से लेकर के 31 दिसंबर 2022 के बीच में शनि आपके नौवें भाव में फिर से वापस आ जाएंगे। तो ये जो समय है कार्य क्षेत्र में कुछ परेशानी और लाने वाला रहेगा, क्योंकि शनि बैकवर्ड पोजीशन में होंगे उस समय पे। नौकरी में स्थानांतरण से नए सहकर्मियों से मुलाकात के भी योग बनेंगे। समय अटके हुए कार्यों को गति प्रदान करेगा, लंबित कार्य सफलतापूर्वक संपन्न होंगे आपके, और भाई बहन से विवाद के भी योग बनेंगे। अब उपाय क्या करें? देखिए वृष राशि वालों, साल 2022 में नीलम रत्न को जरूर धारण कर लीजिए। अच्छी क्वालिटी का नीलम रत्न धारण कीजिए और हर शनिवार को काले उड़द खाइए, चाहे दाल के रूप में चाहे उसकी खिचड़ी बना करके। शनि आपका योगी प्लेनेट है और आपको उसको स्ट्रांग करना है। तो दोस्तों, कल आपसे मुलाकात होगी मिथुन राशि को लेकर, जहां हम आपको बताएंगे साल 2022 में शनि का राशि परिवर्तन क्या करेगा, मिथुन राशि का हाल। मेरी भी वही राशि है, अढ़ैया भी है, जी हाँ। तो कल आपसे डिस्कस करेंगे मिथुन राशि के बारे में। इजाज़त दीजिए आज, नमस्कार, नमः शिवाय।